Welcome to MBMH classes. आज हम राजस्थान के आभूषणों के बारे में पढ़ेंगे, जो राजस्थान पुलिस की दृष्टि से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। लगभग एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो पहले हम सिर व माथे के आभूषणों के बारे में चर्चा करेंगे। कौन से सिर व माथे के आभूषणों के बारे में चर्चा करेंगे। पहला है बोरलो। कौन सा? बोरला। बोरला कहाँ पर पहना जाता है? सिर में। कहाँ पर? सिर में। दूसरा है रखड़ी। रखड़ी को कैसे याद करेंगे कि किसी चीज को हम कहाँ पर रखते हैं? माथे पर, तो उसे रखड़ी। तीसरा है टिकड़िया। टिकड़ा। टिकड़ा किसका आभूषण है? तो यह माथे का आभूषण है। टिकड़ा किसका आभूषण है? माथे का आभूषण है। नेक्स्ट हमारा तावीत। कौन सा? तावीत। तावीत किसका आभूषण है? माथे या सिर का। किसका? माथे या सिर का आभूषण है। कौन सा? तावीत। नेक्स्ट है महमद। महमद किसका है? सिर का। नेक्स्ट हमारा फीणी। कौन सा? फीणी। एक फीणी है जो नाक में पहनी जाती है और एक कहाँ पर पहनी जाती है? सिर में। जिसमें बड़ी ई की आती है उसे, जिस फीणी में मतलब एफ में एफ एफ में बड़ी ई की मात्रा आती है वो सिर का होता है, और छोटी की आती है उसमें नाक का होता है। पीणी कहाँ पर पहनी जाती है? एक तो नाक में पहनी जाती है और एक एक पहनी जाती है सिर पर। नेक्स्ट हमारा सांकली। सांकली कहाँ पहना जाता है? सिर पर। सांकली से से सिर और से से सांकली। टीडी बड़को। टीडी बड़को। टीडी बड़को कहाँ पर पहना जाता है? ये भी सिर पर पहना जाता है। नेक्स्ट हमारा शीश पुल। कौन सा? शीश पुल। शीश पुल कहाँ पहना जाता है? शीश पुल पहना जाता है सिर पर। कहाँ पर? सिर पर। शीश पुल सिर पर पहना जाता है। नेक्स्ट हमारा सुरमांग। सुरमांग। सुरमांग कहाँ पहनी जाती है? सिर पर। नेक्स्ट है मांग टीका। कौन सा? मांग और टीका। ये किसका आभूषण है? सिर का। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है राजस्थान के प्रमुख आभूषणों में नाक के आभूषण। किसके? नाक के आभूषण। टॉपिक नंबर दो है हमारा नाक के आभूषण। जिसमें पहला है नथ। नथ कहाँ पहनी जाती है? नाक में। कहाँ पहनी जाती है? नथ नाक में पहनी जाती है। नाक का दूसरा आभूषण है लौंग। कौन सा? लौंग है। तीसरा है कांटा।
नाक का तीसरा आभूषण कौन सा है? कांटा। चौथा है चौंप। किसका आभूषण है ये? नाक का। नाक का चौथा आभूषण कौन सा है? चौंप। पांचवा है चुन्नी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चुन्नी किसका आभूषण है, तो इसका राइट आंसर है नाक का। और छठा है बेसरी। बेसरी किसका आभूषण है? नाक का। सातवां एक फीणी है जिसमें छोटी की मात्रा आती है, वो किसका है? नाक का। और बड़ी की मात्रा आती है वो है सिर का। और आठवां है बुलाक। बुलाक किसका आभूषण है? ये नाक का आभूषण है। किसका? नाक का। तो नाक के कितने आभूषण हो गए? आठ इंपॉर्टेंट आभूषण है। नेक्स्ट हमारा दांत के आभूषण। दांत के आभूषण है, पहला है रखन। कौन सा है? पहला है रखन। रखन किसका आभूषण है? दांत का। दूसरा है चूप। चूप किसका आभूषण है? तो ये भी दांत का आभूषण है। नेक्स्ट हम कान के आभूषणों के बारे में चर्चा करेंगे। किसके कान के आभूषण है? जितने भी कान के आभूषण है उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो पहला है कर्णफूल। कौन सा? कर्णफूल। कर्णफूल किसका आभूषण है? कान का। पहला आभूषण है कर्णफूल। दूसरा है सुरलिया। सुरलिया सुरलिया आभूषण किसका है? ये भी कान का है। तीसरा आभूषण कौन सा है कान का? मोरफवर। मोरफवर मोरफवर तीसरा आभूषण है कान का। चौथा है जेला। कौन सा? जेला। कान का चौथा आभूषण कौन सा है? जेला। पांचवा है जमेला। कौन सा? जमेला जमेला। और छठा है झुमका। कौन सा? झुमका। और सातवां है लटकन। कौन सा है? लटकन। आठवां है कुंडल। कौन सा? कुंडल कान का आभूषण है ये भी। नौवां है मुर्की। और दसवां है अगोटिया। इंपॉर्टेंट है ये, पिछली बार सेकंड ग्रेड एग्जाम की सेकंड ग्रेड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, अगोटिया कहाँ पर पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर था कान पर। कहाँ पर पहना जाता है? कान में। ग्यारहवा टॉप्स। टॉप्स कहाँ पहना जाता है? टॉप्स टॉप्स पहना जाता है कान पर। बारहवा है बाली। बाली कहाँ पर पहना जाता है? कान में, कान की बाली। और तेरहवा है पीपली पत्थर। इंपॉर्टेंट है ये भी। पीपली पत्थर कहाँ पर पहना जाता है? पीपली पत्थर पहना जाता है कान पर। कहाँ पर?
कान पर पहना जाता है। कौन सा? पीपली। और चौदहवा है गुर्डे। गुर्डे कहाँ पहना जाता है? कान में। कौन सा? गुर्डे कान में पहना जाता है। नेक्स्ट हमारा गले के आभूषण, जितने भी इम्पोर्टेंट गले के आभूषण हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। पहले हमने सिर के आभूषण, फिर नाक के आभूषण के बारे में चर्चा की, अब उसके बाद दांत के और उसके बाद कान के आभूषण। अब चौथा है कौन सा? गले में जितने भी आभूषण है उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो गले का पहला आभूषण है कौन सा? मटर वाला। कौन सा आभूषण है? मटर वाला। पहला है मटर वाला। दूसरा है मोहनमाला। कौन सा? मोहनमाला। मोहनमाला आभूषण किसका है? गले का आभूषण है। तीसरा है तिमणिया। किसका है? तिमणिया। तिमणिया आभूषण किसका है? गले का आभूषण है। चौथा है थमणिया। कौन सा है? थमणिया। थमणिया आभूषण किसका है? गले का आभूषण है ये भी। पांचवा पंचलड़ी। इंपॉर्टेंट है कि पंचलड़ी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है गले में। कहाँ पर? गले में पहना जाता है। और छठा है चंपाकली। चंपाकली और भी इम्पोर्टेंट है कि चंपाकली कहाँ पहनी जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है गले में। कहाँ पहनी जाती है? गले में पहनी जाती है चंपाकली। और सातवां है गिलपटिया। कौन सा? गलपटिया। गलपटिया कहाँ पहनी जाती है? गले में। आठवां है गलसरी। कौन सा है? गलसरी। गलसरी कहाँ पहनी जाती है? तो गलसरी पहनी जाती है गले में। नेक्स्ट है हमारा नौवा मांदलिया। कौन सा है? मांदलिया। मांदलिया कहाँ पहनी जाती है? तो ये पहनी जाती है गले में। और दसवां है मंगलसूत्र। मंगलसूत्र किसका आभूषण है? मंगलसूत्र है गले का आभूषण। और ग्यारहवा है तुलसी। इंपॉर्टेंट है कि तुलसी कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है तुलसी पहनी जाती है गर्दन में। कहाँ पर? मतलब गले में। नेक्स्ट है रानीहार। रानीहार तो वैसे ही याद हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर है रानीहार कहाँ पहने जाता है? गले में। नेक्स्ट हमारा चंदनहार। चंदनहार कहाँ पहना जाता है? तो हार से जितने भी होंगे वो सब कहाँ पहने जाएंगे? गले में। नेक्स्ट हमारा चौदवा मोतीहार। कौन सा? मोतीहार। मोतीहार कहाँ पहना जाता है? गले में पहना जाता है।
मोती हार को कहाँ पहना जाता है? गले में पहना जाता है। नेक्स्ट हमारा कंठी। कंठी कहाँ पहना जाता है? ये भी गले में। हार हमेल, हमेल कहाँ पहना जाता है? गले में। हमेल किस का आभूषण है? तो इसका राइट आंसर है गले का प्रमुख आभूषण है हमेल। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। सत्रहवां टेवटा। कौन सा? टेवटा आभूषण। टेवटा आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो ये इसका भी राइट आंसर है कौन सा? गले में। कहाँ पहना जाता है? गले में। कौन सा? टेवटा आभूषण। नेक्स्ट हमारा अब हम चलेंगे करेंगे बात बाजू के आभूषणों के बारे में, जो इम्पोर्टेंट बाजू में कौन कौन से आभूषण पहने जाते हैं, जिसमें पहला है बाजूबंद। कौन सा? बाजूबंद। बाजूबंद आभूषण किसका है? ये बाजू का आभूषण है। तो दूसरा है भुजबंद। कौन सा? भुजबंद। भुजबंद आभूषण किसका है? बाजू का। तीसरा है अणत। इंपॉर्टेंट है कि अणत कहाँ पहना जाता है, अणत आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है बाजू में। कहाँ पहना जाता है? अणत आभूषण बाजू में पहना जाता है। कौन सा आभूषण? तो उसका राइट आंसर है अणत। अणत आभूषण कहाँ पहना जाता है? बाजू में पहना जाता है। नेक्स्ट हमारा तकमा। ये इस अणत से भी इम्पोर्टेंट है कि तकमा आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका भी राइट आंसर कौन सा है? बाजू। बाजू बाजू में पहना जाता है। कौन सा? तकमा आभूषण कहाँ पहना जाता है? बाजू में। तकमा आभूषण कहाँ पहना जाता है? बाजू में। और लास्ट है बाजू का आभूषण टड्डा। कौन सा? टड्डा। टड्डा आभूषण भी कहाँ पहना जाता है? बाजू में। तो बाजू के कितने आभूषण हो गए? पांच। कौन कौन से? नंबर एक है बाजूबंद, दो है भुजबंद, तीसरा है अणत और चौथा है तकमा, पांचवा है टड्डा। नेक्स्ट हमारा है कलाई, मतलब हाथ में जो भी आभूषण पहने जाते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। पांचवा टॉपिक है ये हमारे आभूषणों के अंग के बारे में। इससे पहले हमने चर्चा की है पहले सिर की, दूसरा नाक के, तीसरे गले के, चौथा है दांत के और पांचवे की चर्चा की है हमने किसकी? बाजू की। और छठा है अब कलाई, मतलब हाथ के आभूषण जो कलाई में पहने जाते हैं। तो कलाई में पहने जाने वाला पहला आभूषण कौन सा है? चूड़ा। कौन सा? चूड़ा आभूषण कहाँ पहना जाता है? कलाई में। दूसरा है कड़ा। कौन सा है? कड़ा। कड़ा को कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है कड़े को पहना जाता है कलाई में। तीसरा है कंगन। इंपॉर्टेंट है कंगन, इसमें कंफ्यूजन हो जाते हैं। कंगन कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है कलाई में। कहाँ पहना जाता है? कलाई। चौथा है बंगड़ी।
बंगड़ी को कहाँ पहना जाता है? बंगड़ी को पहना जाता है कहाँ पर? कलाई में। और पांचवा है गोखरू। इंपॉर्टेंट है कि गोखरू कहाँ पहना जाता है, तो इसका राइट आंसर है गोखरू भी कहाँ पहना जाता है? हाथ की कलाई में। कहाँ पहना जाता है? हाथ की कलाई में। कौन सा? गोखरू हाथ की कलाई में पहना जाता है। और लास्ट हमारा छठे नंबर का गजरा। गजरा कहाँ पहना जाता है? तो वो भी पहना जाता है कलाई में। सातवां है हथ फूल। हथ फूल को तो याद करने की जरूरत नहीं है, वैसे ही है हथ फूल मतलब हाथ में। नेक्स्ट है अथपान। अथपान भी कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है हाथ में। कहाँ पर? हाथ में। और नौवा इम्पोर्टेंट हारपान जो आभूषण है वो कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है कहाँ पहना जाता है? हाथ की कलाई में पहना जाता है। कौन सा आभूषण? हारपान। इसको ज़्यादातर गले में लगा देते हैं। जो दसवें पाटला। पाटला तो ये वैसे ही जो कड़े के रूप तरह का होता है उसे पाटला कहते हैं। तो ये कहाँ पर पहना जाता है? ये भी गले में पहना जाता है। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक हमारा कौन सा है? हाथ की अंगुली के आभूषण। इससे पहले हमने हाथ की कलाई के आभूषण के बारे में चर्चा की थी। अब हमारा टॉपिक है हाथ की अंगुली के आभूषण। कौन से? हाथ की अंगुली के आभूषण, जिसमें पहला है अंगूठी, दूसरा है मुंदड़ी, तीसरा है छल्ला और चौथा है बीटी। बीटी इंपॉर्टेंट है, तीन तो इजी है, चौथा ही बीटी। बीटी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है अंगुली में पहना जाता है। कहाँ पर पहना जाता है? अंगुली में। अंगुली में पहना जाता है। बीटी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो अंगुली में। कहाँ पर? अंगुली में पहना जाता है। नेक्स्ट हमारा अब हम पढ़ेंगे हाथ के अंगूठे के आभूषण और कमर के आभूषण। हाथ के अंगूठे अंगूठे मात्र एक आभूषण पहना जाता है जिसका नाम है अरसी। क्या नाम है? अरसी। नेक्स्ट हमारा कमर के आभूषण। कमर के आभूषण कौन कौन से देखो उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो पहला है तागड़ी। कौन सा? तागड़ी या तगड़ी। तागड़ी या तगड़ी कहाँ पहना जाता है? तो इसे पहना जाता है कमर में। कहाँ पहना जाता है? कमर में। नेक्स्ट हमारा करदनी। कौन सा? करदनी। करदनी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है कैसे? कर कमर से। तो इसका राइट आंसर कमर। नेक्स्ट हमारा कणकती। कणकती कणकती कहाँ पहना जाता है? कमर में।
चौथा है कंदोर या कंदोरा। कंदोरा भी कहाँ पहना जाता है? कमर में। कंदोरा आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है कमर में पहना जाता है। पांचवा सटका, इंपॉर्टेंट है कि सटका आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है सटका आभूषण कमर में पहना जाता है। कहाँ पर पहना जाता है? सटका आभूषण कमर में पहना जाता है। तो कमर के आभूषण कौन कौन से हो गए? नंबर एक पहला है तागड़ी या तगड़ी, दूसरा है करधनी, तीसरा है कणकती, चौथा है कंदोरा और पांचवा है सटका। इससे पहले हमने जो अरसी अरसी आभूषण है उसे कहाँ पहनते हैं? हाथ के अंगूठे में पहना जाता है। अब हमारा लास्ट टॉपिक है पैर के जितने भी आभूषण है उनके बारे में चर्चा करेंगे, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये भी। पहला है पाईजेब। पाईजेब तो सभी को याद होगा कि पाईजेब कहाँ पहनी जाती है, तो इसका राइट आंसर है पैर की पाईजेब। पायल। दूसरा पायल। पायल कहाँ पहनी जाती है? तो इसका राइट आंसर है पायल पहनी जाती है पैर में। तीसरा है पेंजनिया। इंपॉर्टेंट है कि पेंजनिया आभूषण कहाँ पहना जाता है, तो इसका राइट आंसर है पेंजनिया आभूषण पैर में पहना जाता है। कहाँ पर? पैर में पहना जाता है। कौन सा आभूषण? पेंजनिया आभूषण। नेक्स्ट हमारा नेवरी या नवरी। नेवरी या नवरी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है पैर में पहना जाता है। कहाँ पहना जाता है? पैर में। पांचवा नुपुर आभूषण। नुपुर आभूषण भी कहाँ पहना जाता है? पैर में। नुपुर आभूषण पैर में पहना जाता है। और छठा हमारा झांझर या झांझरिया। झांझरिया झांझरिया आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है पैर में। झांझरिया झांझरिया आभूषण कहाँ पहना जाता है? पैर में। नुपुर आभूषण भी कहाँ पहना जाता है? तो ये पहना जाता है पैर में। और नेवरी आभूषण भी, पेंजनी आभूषण, ये चार आभूषण पैर के इंपॉर्टेंट है, तो पैर के आभूषण। नेक्स्ट हमारा छैलकड़ी रा भरतार। तो छैलकड़ी, छैलकड़ी आभूषण कहाँ पहना जाता है? पैर में। छैलकड़ी या छलकड़ा आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो पैर में पहना जाता है। कहाँ पर? पैर में। नेक्स्ट हमारा हिरनामैन। कौन सा हिरनामैन आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर है हिरनामैन आभूषण पहना जाता है कहाँ पर? <clears throat> पैर में। नेक्स्ट तो आज की लास्ट टॉपिक का हमारा कमर का आभूषण पढ़ लिए, पैर के आभूषण पढ़ लिए हमने। पैर की अंगुली के आभूषण बचे हैं जो कौन कौन से? एक तो बिछिया मच्छी, बिछिया और मच्छी जो पैर के अंगुली में पहने जाने वाले आभूषण है। कौन कौन से? बिछिया और मच्छी आभूषण। नेक्स्ट हमारा पैर की अंगुली के आभूषण हो गए।
बिच्छियाँ, मच्छी, पगपान और फूलरी, ये आभूषण किसकी है? पैर की अंगुली के। नेक्स्ट हमारा ऊंट की आभूषण भी पूछ लेते हैं एग्जाम में, इम्पोर्टेंट है ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि तंग किसका, अब तंग जो आभूषण है ऊंट में कहाँ पहना जाता है, मोर का आभूषण किसका है, तो इसको याद कर लेना है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।